वेलकम तो जनस्टेनो क्लासेज की है परंतु क्या हम भारत के सब नागरिकों को दरित्रता अभाव तथा कश्ट से मुक्त करा पाए हैं प्रकर्ती की शक्तियों को अपनी अधीन करने और जनता के कल्यान के लिए उन्हें नियंत्रण में लाने की दिशा में भी हम आगे बड़े हैं किन्तु हम यह नहीं भूल सकते की कुछ महिने ही हुए हैं हमें भारत के उत्री पूर्वी प्रदेशों में भयारत बार का सामना करना पड़ा था जिसके कारण यातायात के साधन छिन्न भिन्न हो गए और वहां की जनता को भारी हानी उठानी पड़ी नी संद्य शाक्षरता प्रसार और रोगों के निराकरण के महत्वपून उपाय भी हमने सोचे हैं यह दपी अभी भी देश के बहुत से ऐसे भागों में नरक्षरता और बीमारी परियाप्त मात्रा में दिखाई देती हैं जनकल्यान की योजनाओं को हम बराबर आगे बढ़ाते रहेंगे यह हमारा दड़ संकल्प है इसमें संधेय नहीं किया जा सकता इन योजनाओं के पूरे होने के संबंद में जो प्रयास अब तक किया जा सकता है उससे भी हमें ऐसंतुष्ट नहीं होना चाहिए फिर भी जो कुछ भी अब तक किया जा सका है यह दिव है बहुत चमत कारिक नहीं दिखता तो उसका कारण यह है कि अभी निर्मान कार्य जारी है और समाप्त नहीं होआ है राष्ट के निर्मान के समय में आवशक्ता होती है आज हमारा गंराज्य दिवस है और भारत जैसे प्राचीन राष्ट के इतिहास में पांच साथ वर्ष की अवधी एक स्वैल्प काल है आईए अब हम विगत वर्ष की घटनाओं पर नजर डाले और यह देखे की विकास के कारियों और निर्मान योजनाओं की दिशा में हम कहां तक आगी बढ़ सके हैं यदि मुझे यह कहा जाए कि बीते वर्ष घटनाओं का वर्णन मैं एक वाक्य में करूं तो मैं कहना चाहूंगा की समविदान में दिये गए निर्देशों के अनुसार हमने समस्त राष्ट के साधनों को ऐसे ढंग से जुटाना आरंब किया है जिससे यह इसपस्ट हो जाता है कि भारत में कल्यानकारी राज्ज की इस्तापना का श्री गणेश हो चुका है पिछले वर्षों में हमने जो संकल्प और दावे किये थे वह अब मुर्तिमान होने लगे है इसलिए आभी है समझना कटिन है की राष्ट किदर जा रहा है और आगामी दस पंद्रह वर्षों में हमने किस इस्तती में होंगे महाननदी घाटी योजनाओं पर कारे बराबर जारी है इन में से एक योजना भाकडा नांगल योजना से बहमुल्य पानी और बिजली पंजाब पेपसू तथा राजस्तान के भागों को मिलने भी लग गई है दामोदर घाटी योजना से कुछ समय हुआ बिजली प्राप्त होने लगी थी और हीराकुंड चंबल तथा दूसरी महान योजनाओं की भाती यह योजना भी शेष्ट रूप से आगे बढ़ रही है भाकडा नांगल योजना का प्रथम चरण समाप्त होने से अब यह स्पस्थ है कि इन महान योजनाओं के द्वारा देश में कितने महत्वपूर्ण परिवर्तन हो जाएंगे